पांध लिया पाकर रहे हो नौट को टाइट कर रहा हूँ तुम्हें एतनी देर क्यों लग रही है? कोई मदद चाहिए? नहीं, मैं बस बाहर आ रही हूँ अपना हाथ गिला मत करना पता है तुम्हारे पेट में दर्द है? नहीं तो यहाँ हाथ क्यों रखावा है? ऐसे ही लाओ, बांद देता हूँ नहीं, जरुरत नहीं है मैं वैसे भी सोने जा रही हूँ शर्माने की जरुरत नहीं है मैं कर देता हूँ पांद लिए? क्या कर रहे हो? नौट को टाइट कर रहा हूँ टाइट कर दोगे तो उतारते वक्त खोलूगी कैसे? कोई बात नहीं मुझे बुला ले ना, मैं आके खोल दूँगा मेरे लिए मुश्किल नहीं उफ, चुप होजाओ वारा ये चांदने जैसा चेहरा उझे एक कविता याद दिना रहा है कौन सी? चांदने राथ में बाहर के फूल खामोश है जिन्दकी चलती जा रहे है और हम मत होश है हरानी की बात है कि तुमने इस तरह की रोमैंटिक किताबे भी पड़ी है और भी बहुत कुछ पड़ा है मैंने कुछ और सुनाओ मुझे तुम्हारे होटों की ये बस बस अब बस भी करो और नहीं सुनना मुझे इसकी हरकते तो देखो और नहीं सुनना मुझे हो गया यॉर रेड़ी अब तुम सोने जा सकती हो और तुम क्या करोगे बाहर इंतिजार करूँगा तुम गेस्ट्रों में सो क्यों नहीं जाते हां वहां मुझे तुम्हारी आवाज नहीं आएगी इसलिए यही रोहूँगा लास्ट टाइम जब मैं बेट्रूम में सोई थी तुम बाहर ही थे तुम ठीक है बाहर नहीं बैठता कैसी बाते करते हो जाओ यहां से अरे मैंने क्या किया आवा निकलो यहां से कैसी बाहर ही बाहर है क्या मैं अंदर आजाओं दर्वासा खुला है क्या तुम्हें दर्द हो रहा है अहां थोड़ा थोड़ा प्लास्टर तु ठीकी है इतना दर्द होना नॉर्मल है इतनी रात हो गई तुम्हें क्यों नहीं मेरे ख्याल से पीन के लिए का एफेक्ट कत्म हो गया है अगर दर्द ज्यादा हो रहा है तो एक और ले लो जो को पानिया तो कर दो कर दो काफी गर्म था, धंडा कर रहा हूँ तुम ओल्ड स्कूल हो, किसी ने तुम्हें बताया है तुम्हें अच्छा लग रहा है या बुरा यह तो मुझे नहीं पता पर कभी कबार मुझे लगता है मैं अपने पुराने दिनों को जी रही हूँ क्या किसी और ने तुम्हारे लिए कभी ऐसा किया? डैड ने क्या तुम्हें ने कभी साइक्लोजिकल थियोरी के बारे में सुना है? जब कोई बेटी अपने बाप के बहुत करीब होती है न तो उसकी शादी उसी आदमी से होती है जो उसके बाप जैसा हो तुम बिल्कुल डैड जैसे हो जल्दी से मेडिसन लेलो ताकि दर्द काम हो जाए अपने जखमी होने पर उनके खिलाफ केस नहीं करोगी? इसके पीछे उनका नजरिया जानना बहुत ज़रूरी है क्या उन्होंने जान बूच कर किया या फिर अंजाने में हो गया? आखिरकार मैंने उनके खिलाफ बोला है उनको बुरा तो लगा ही होगा ये तुम्हारी उंगलियों को क्या हुआ? कुछ नहीं, जल गई थी हुआ क्या था? तुमने मरहम लगया था इस पर जिन मैंने सुन तुम्जखनी हो गई हो तो मेरे हाथ पोट अटने हो गए थे तुम्हें प्लास्टर चड़ाते वक्त मैं काफी नेर्वस था इतने सालों में पहली दिफ़ा ऐसा हुआ कॉंग रॉंग? तुम्हारे सर पर चोट कर सुनकर मेरा दिल बस रुकनी वाली थे ये वाला दिल जबसे अन दोनों एक साथ हैं तबसे एक डर्सा है मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम्हें कभी कुछ नहों तुम हमेशा मेरे साथ रहो और मैं खयाल रखो तुम्हारा तुम्हारा